Hello friends, IDFC first bank target 18 15 नवंबर। सो देखिए दोस्तों, मैंने चार्ट रखा है, चार्ट को स्टडी करते हैं। देखिए IDFC फर्स्ट बैंक में शेयर ने देखिए 12 नवंबर को शेयर ने ओपनिंग की थी 51 पे, डे का लो बनाया देखिए 50, फिर क्लोजिंग हुई 51.70 पे। अगर आप वीकली चार्ट देखेंगे दोस्तों तो वीकली चार्ट में शेयर पहले एक नंबर से लगातार शेयर ऊपर गया, 52 रुपीज नीचे आया, फिर ऊपर, तो ऊपर नीचे यही सब थोड़ा सा रेंज बाउंड सेट कर रहा है। ऊपर का लेवल ये देखिए मैंने लगा रखा है, दो बार इसी लेवल से ये देखिए सस्टेन करके नीचे की तरफ आया है। तो पहला टारगेट होना चाहिए आपका ये वाला लेवल, कितना 52 रुपीज, 52 रुपीज सस्टेन किया तो आपको जो है ये 53.20 और 55 तक का लेवल दिख सकता है, राइट। तो आपको ये लेवल बहुत ध्यान करके रखना है। अगर ये 52.60 सस्टेन किया तो आपको फिर अगला टारगेट 53.40 और फिर 55 तक का लेवल दिख सकता है। बट आपको क्लोजली ये वाला लेवल वॉच करना है जो यहाँ से दो बार ये रेजिस्टेंस फेस करके नीचे आया 52.70। सपोर्ट की बात करें तो ये लेवल देखिए जहाँ से दो बार सपोर्ट मार के ऊपर की तरफ गया तो ये लेवल एक सपोर्ट की तरह काम करेगा, कितना फिफ्टी रुपीज फिफ्टी फाइव पैसे। तो ये लेवल आप ध्यान।